नमस्कार दोस्तों, आज है आठ नवंबर और आठ नवंबर को एक बार फिर से मैं अपने चैनल पे हाजिर हूँ और दो स्टॉक ऐसे रखूँगा जो दोनों ही स्टॉक आज एक ब्रेकआउट देने पे पूरा पूरा आप इसका जब चार्ट देखिएगा तो पूरी तरीके से तैयार है। जी हाँ पहला स्टॉक है विंकीज़ और इस स्टॉक पे देखिए कल सत्रह सौ अठारह सौ सत्तासी का हाई बनाया है स्टॉक ने और इसने क्लोजिंग दी है अट्ठारह सौ चौहत्तर पे। ओपन हुआ था सत्रह सौ चौरासी पे। अच्छा मोमेंट देखने को मिला इस स्टॉक पे और आज एक ब्रेकआउट के लेवल पे ये खड़ा है। ये स्टॉक आप देख रहे हैं, जो चार्ट लगा हुआ है, ये विंकीज़ का ही लगा हुआ है और इसने सबसे अच्छा जो मोमेंट दिया है वो है कि इसने 200 दिनों का जो ये ग्रीन कलर का आप लाइन देख रहे हैं, ये 200 दिनों की मूविंग एवरेज से ऊपर इसने क्लोजिंग की है। आप जैसा देख पा रहे हैं 200 दिनों का मूविंग एवरेज इसका 1830 के आसपास में था और इस स्टॉक ने कल जो क्लोजिंग दी है वो 1880 के आसपास में क्लोजिंग दी है और एक रेजिस्टेंस भी फेस कर रहा था इस जगह पे। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कंटिन्यूसली ये स्टॉक यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आती थी और इसमें सपोर्ट लेवल आपको देखने को मिल रहा है। इस जगह पे इसने बार बार सपोर्ट लिया है। तो एक ट्रेंड लाइन अगर ड्रॉ किया जाए तो ट्रेंड लाइन के पास में ही है और इसने इस ट्रेंड लाइन को पार करके क्लोजिंग दी है कल 200 दिनों के मूविंग एवरेज से भी ऊपर है। तो इस स्टॉक पे नज़र बना के ज़रूर रख सकते हैं। आज ये स्टॉक तेज़ हो सकता है और जैसे ही ये आ, कल के हाई को ब्लीच कर देगा, जो कि इस कैंडल पे आपको नज़र आ रहा होगा, अट्ठारह सौ सत्तासी का हाई है, तो अठारह सौ सत्तासी को अगर पार करता है तो इस स्टॉक पे पूरा पूरा चांसेस है कि ये 2100 के लेवल को आपको दिखा सकता है। तो ज़रूर इस स्टॉक पे नज़र बना के रखिए, स्टॉक आज तेज़ आप लोगों को दिख सकता है। स्टॉक पे ट्रेडिंग शुरू में मत कीजिएगा, जैसे ही मार्केट खुले इसके थोड़ी सी ट्रेडिंग होने दीजिए, देखिए कैसा स्टॉक ट्रेड कर रहा है। जैसे ही हाई क्रॉस करता तो इस पर एक पोजीशन बनाया जा सकता है। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस पे है, आप इसे अपने वॉच लिस्ट पे लगा के ज़रूर देखने की कोशिश कीजिएगा और ट्रेडिंग कीजिएगा उसके बाद ही। ट्रेडिंग करने से पहले एक बार ज़रूर अपना एफर्ट भी लगाइएगा, थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा। ये पोजिशनल पोजिशनली होल्ड करके जाइएगा, इंट्राडे के लिए मैं ये नहीं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये पहला स्टॉक था विंकीज और एक और स्टॉक है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। नेक्स्ट स्टॉक है एनबीसीसी का। एनबीसीसी में भी एक ब्रेकआउट देखने को मिला है, तो एनबीसीसी पे भी नज़र बना के रखिएगा। देखिए एनबीसीसी ने कंटिन्यूअसली इस रेंज पे ट्रेड कर रहा था ये स्टॉक पिछले एक डेढ़ महीना से और इस रेंज को पार करके इसने कल गैप अप ओपन हुआ और गैप अप ओपन होने के बाद ये स्टॉक ऊपर ही ट्रेड करता रहा, नीचे नहीं आया। और सबसे अच्छी बात है कि इसका एक मूविंग एवरेज जो लाइन आपको नज़र आ रही है ब्लू कलर की, वो हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज की लाइन है और हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज के ऊपर इसने ट्रेड करना चालू किया और इसने जो क्लोजिंग दी है वो हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज के पास ही क्लोजिंग की है। तो इस स्टॉक पे नज़र बनाइएगा। पोजिशनली ये स्टॉक भी आपको एक अच्छा मोमेंटम दे सकता है जो कि 200 दिनों का मूविंग एवरेज के आसपास में जाता दिखेगा और ये प्राइस आपको एक पचास रुपये के आसपास दिख रहा होगा। तो ये स्टॉक पचास रुपये के आसपास में जा सकता है। अभी इस स्टॉक का जो मार्केट प्राइस है, अगर वो आप देखना चाहते हैं तो आप इस कैंडल को एब्जॉर्ब कीजिए। जी हाँ इस स्टॉक का जो क्लोजिंग प्राइस है वो है इकतालीस रुपये पचास पैसे का। तो इस स्टॉक पे भी नज़र बना के रखिएगा। एक रेंज का ब्रेकआउट दिया, साथ ही आपने देखा कल जो फाइनेंस मिनिस्टर का स्टेटमेंट आया है, इससे पूरे फाइनेंस सेक्टर और साथ ही साथ रियल एस्टेट दोनों ही जगहों पे काफ़ी आपको एक अच्छा रिटर्न एक से डेढ़ महीने के अंदर में देखने को मिल सकता है। तो ये पोजिशनली होल्ड करने की आ, बात है। आप इसे इंटरडे पर्पस पे नहीं लीजिएगा। ये दोनों ही स्टॉक पे नज़र बना के रख सकते हैं क्योंकि एक अच्छा ब्रेकआउट जो कि आप आ, हमारे स्क्रीन पे भी देख पा रहे हैं ये लगातार इसी जगह पे ट्रेड कर रहा था अप एंड डाउन बट इसने कल गैप अप ओपन किया और इस रेंज के ऊपर ही इसने क्लोजिंग की है। तो ज़रूर नज़र बना के रखिए एटलीस्ट 200 दिनों के मूविंग एवरेज तक जाने के लिए स्टॉक पूरी तरीके से तैयार है और इस स्टॉक का 200 दिनों का मूविंग एवरेज 50 है और जैसे ही ये 50 के ऊपर में अगर ट्रेड करता दिखता है तो फर्दर अपसाइड हम लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये थे दो स्टॉक, दोनों ही स्टॉक आज अपने वॉच लिस्ट पे लगाएँ और इन स्टॉक्स की ट्रेडिंग ज़रूर देखिए। एटलीस्ट ट्रेडिंग तो ज़रूर देखिए क्योंकि देखिए काफ़ी वॉल्यूम के साथ भी इस स्टॉक पे ट्रेड हुआ है कल। आप देख रहे हैं पिछले बहुत सारे दिनों के मूविंग इन, इनका जो वॉल्यूम है ये वॉल्यूम देखिए किस तरह से चल रहा था बट कल इसका वॉल्यूम देखिए स्पेशली इस कैंडल को ये कैंडल शेप में जो नज़र आ रहा काफ़ी तगड़े वॉल्यूम के साथ इसने कल ट्रेडिंग की है। तो इस स्टॉक पे भी एक ब्रेकआउट है और साथ ही वॉल्यूम काफ़ी तगड़ा है। तो ये स्टॉक भी ऊपर जाने का दमसम रखता है अभी इकतालीस रुपये पचपन पैसे पे स्टॉक ट्रेड कर रहा। तो इन दोनों स्टॉक पे ज़रूर नज़र बना के रखिए। चलिए डिस्क्लेमर यही है कि ट्रेडिंग ना करें, आप अपने वॉच लिस्ट पे लगाएँ इसे और उसके बाद देखें किस तरह से ट्रेडिंग हो रही है।
जाने, उसके बाद ट्रेडिंग लें, क्योंकि पैसा आपका लगेगा, प्रॉफिट आपका, आपको ही होगा, लॉस भी आपको ही होगा। तो आपको समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैंने आपको एक स्टॉक दिखाया दो, दो जो दोनों ही अभी हाल फ़िलहाल में शॉर्ट टर्म में आपको एक मोमेंटम दे सकता है। तो चलिए वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे इसी तरह के इन्फॉर्मेशन के साथ। जो भी स्टॉक ब्रेकआउट करेगा मैं आपको डेली का डेली दो स्टॉक आपके पास ज़रूर रखूँगा। बाकी ट्रेडिंग आप अपने हिसाब से कीजिएगा, समझिएगा, सीखिएगा उसके बाद। तो चलिए इस वीडियो को एंड करता हूँ। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर एक बार लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर डालिए for the genuine information regarding the stock market. Thank you.